तो भाइयों, अगर आप पतले लड़के हो और इसी पतलेपन के कारण आपको लगता है कि मुझ पर कोई भी कपड़ा अच्छा नहीं लग सकता, इसी वजह से जो आपका कॉन्फिडेंस लेवल होता है वो गिर जाता है, खास करके लड़कियों के सामने। तो भाई अगर आप भी मेरी तरह एक पतले लड़के हो और आपको हर कपड़े में सेक्सी और अट्रैक्टिव दिखना है तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि ये वीडियो आपकी इस परेशानी को बिल्कुल ख़त्म कर देगी। उससे पहले भाइयों, अगर आप हमेशा स्मार्ट और अट्रैक्टिव दिखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और उसके पास वाले बेल आइकन को भी दबा देना, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ मैं हर हफ्ते अपलोड करता रहता हूँ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। गाइस, मैं आपको सात ऐसी Fashion Tips बताऊंगा जिन्हें आप फॉलो करोगे तो आप हर कपड़े में बहुत ही ज़्यादा स्मार्ट और अट्रैक्टिव लगोगे। और गाइस, वीडियो के एंड में मैं आपको एक बोनस टिप दूंगा जो आपकी काफ़ी हेल्प करेगी आपके कॉन्फिडेंस लेवल को बूस्ट करने में। Tip number one, wear well fitted clothes. भाई पतले लोगों की सबसे बड़ी परेशानी यही होती है कि उनके ऊपर कोई भी कपड़ा फिट नहीं होता। इसी वजह से आपको मार्केट से जो भी कपड़ा मिलता है आप उसे बिना फिटिंग कराए पहन लेते हो। भाई आप कोई भी कपड़ा पहनते हो तो वो कपड़ा आपके बॉडी के अकॉर्डिंग फिटेड होना ज़रूरी है। जैसे आप कोई टी शर्ट पहन रहे हो तो वो टी शर्ट आपके शोल्डर और आर्म्स और चेस्ट पर फिटेड हो और पेट पर से थोड़ी सी लूज हो। ऐसे ही जब आप शर्ट पहनोगे तो वो शर्ट आपकी चेस्ट पर फिटेड हो और पेट पर से थोड़ी सी लूज हो और शर्ट की स्लीव्स आपके आर्म्स पर थोड़ी सी फिटेड हो। इसी तरह आपको जीन्स और पैंट अच्छे से फिटिंग कराकर पहननी है। जैसे आपकी जीन्स और पैंट आपके थाइस पर थोड़ी बहुत लूज हो और आपके घुटने पर थोड़ी सी टाइट हो और घुटने से नीचे भी आपकी जीन्स और पैंट थोड़ी सी लूज हो। गाइस, आपको याद रखना है कि आपको ज्यादा टाइट जीन्स और पैंट नहीं पहननी, क्योंकि पतले लोगों की लेग्स पतली होती हैं। जिसे आप टाइट जीन्स और पैंट पहनोगे तो आपकी लेग्स बिल्कुल पेंसिल की तरह लगेगी। आपको मार्केट में ऐसे कपड़े बहुत कम मिलेंगे जो आपके बॉडी के अकॉर्डिंग फिटेड हो। तो भाइयों, आपको करना यह है कि आप किसी टेलर के यहाँ जाकर उन कपड़ों को फिट करवा सकते हो। Tip number two, long sleeve T shirts. भाई अगर आप अपने हाथों को लेकर बहुत कॉन्शियस हो कि यार मेरे हाथ बहुत ही ज़्यादा पतले हैं, मैं हाफ स्लीव्स वाले टी शर्ट नहीं पहन सकता, तो भाई आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा कि आप लॉन्ग स्लीव वाले टी शर्ट पहन लो। लॉन्ग स्लीव्स वाले टी शर्ट आपको छुपा रुस्तम लुक देती है। लॉन्ग स्लीव टी शर्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छी दिखती है हम पर। और भाई अगर आपको और भी ज़्यादा हॉट और अट्रैक्टिव दिखना है तो आपको अपनी टी शर्ट की स्लीव्स को अपने हाथों पर थोड़ा सा ऊपर चढ़ाकर रखना है, जिससे जो टी शर्ट का एक्स्ट्रा कपड़ा होगा वो आपके आर्म्स पर इकट्ठा हो जाएगा और आपके आर्म्स थोड़े मोटे लगेंगे। उसी के साथ साथ आपके फोर आर्म्स भी दिखेंगे, जिससे आपको एक हॉट लुक मिलेगा। Tip number three, avoid V neck T shirt. भाई अगर आप वी नेक वाली टी शर्ट पहनते हो तो बंद कर दो उन्हें पहनना, क्योंकि भाई वी नेक वाली टी शर्ट उन लड़कों पर ज़्यादा अच्छी लगती है जो मस्कुलर होते हैं। अगर पतले लड़के वी नेक वाली टी शर्ट पहनते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा खराब दिखते हैं। आपको हमेशा राउंड नेक वाली टी शर्ट पहननी चाहिए, या फिर आप पोलो टी शर्ट भी पहन सकते हो जो कि पतले लोगों पर बहुत ही अच्छी लगती है। पोलो टी शर्ट का जो कॉलर होता है वो हमारी नेक को थोड़ा सा मोटा दिखाता है, जो पतले लोगों को बहुत ही ज़्यादा सूट करता है। Tip number four, wear light colours. Guys अब आप पतले हो तो आपको डार्क कलर्स बहुत कम पहनने चाहिए, क्योंकि डार्क कलर्स आपको और ज़्यादा पतले बनाते हैं। इसके बदले आपको लाइट कलर पहनने हैं, जैसे white, light green, लाइट ब्लू के कलर्स को पहन सकते हो। अगर आपको डार्क कलर कुछ ज़्यादा ही पसंद है तो आप कुछ इस तरह की टी शर्ट या शर्ट पहन सकते हो जो आपकी बॉडी को भी थोड़ा सा चौड़ा दिखाएगी। आपको सिर्फ इस तरह की स्ट्राइप्स पहननी है, इस तरह की नहीं, क्योंकि इस तरह की स्ट्राइप्स आपको और भी ज़्यादा पतला दिखाती है। टिप नंबर फाइव, लेयरिंग। अगर आसान तरीके से बताऊं तो लेयरिंग का मतलब होता है कि आप कोई टी शर्ट पहनते हो तो उसके ऊपर आप एक जैकेट या शर्ट पहन लेते हो, जिससे आप क्लॉथ वाइज थोड़े मोटे लगते हो। आप सर्दियों में तो लेयरिंग बहुत अच्छे से कर सकते हो, बट अगर आप गर्मियों में कपड़ों को लेयर के साथ पहनना चाहते हो तो आपको पहले एक प्लेन टी शर्ट पहननी है, फिर उसके ऊपर आपको एक पतली सी शर्ट डाल लेनी है और शर्ट को आपको खोल कर रखना है। Tip number six, wear light and thin accessories. जैसे कि भाई आप एक पतले लड़के हो तो आपको हमेशा पतली वॉचेस, बेल्ट और फ्रेम्स पहनने चाहिए जो सही साइज के हों, क्योंकि हल्के और पतले एक्सेसरीज आपके बॉडी टाइप को बहुत ही ज़्यादा सूट करते हैं और आपको क्लीन और कंफर्टेबल लुक मिलता है। Tip number seven, avoid bulky shoes. Guys आप एक स्किनी बंदे हो तो आपको ऐसे जूते नहीं पहनने चाहिए जो दिखने में बहुत ही ज़्यादा मोटे हों। अगर आप उस तरह के जूते को पहनते हो तो सिर्फ आपके जूते दिखेंगे, आप नहीं, और आप उन जूतों में बहुत ही ज़्यादा पतले लगोगे। तो याद रखना है, जब भी जूते पहनो या खरीदो वो ज़्यादा बल्कि ना हो। अगर जूतों के ऊपर आपको पूरी डिटेल वीडियो देखनी है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक कर सकते हो, मैंने शूज़ के ऊपर एक पूरी डिटेल वीडियो बनाई हुई है। तो भाइयों अब आती है हमारी बोनस टिप। भाई आपकी लाइफ में ऐसे बहुत से लोग होंगे जो आपके पतलेपन का मजाक बनाते हैं, या ऐसे लोग होंगे जो आपको बोलते हैं कि कुछ खाता पीता नहीं है क्या, बीमार है क्या, तेरे घर में खाने पीने को तो कमी नहीं है फिर भी मोटा नहीं होता। ये सब बातें सुनकर आप डीमोटिवेट हो जाते हो और आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत कम हो जाता है। तो भाई आपको ऐसे नेगेटिव लोगों को और उनकी बातों को बिल्कुल अवॉइड करना है। भाई मैं भी एक स्किनी लड़का हूँ, मुझे बहुत लोग ऐसा बोलते हैं बट मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं उन सब लोगों को अवॉइड करता हूँ। आपको भी ऐसे लोगों की बातों को एक कान से सुनना है और दूसरे कान से निकाल देना है, और जितना हो सके अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस पर फोकस करना है। और कॉन्फिडेंस कब बढ़ेगा? जब भाई आप अच्छे कपड़े पहनोगे, जब आपको ड्रेसिंग सेंस की थोड़ी बहुत जानकारी होगी। फिर देखना जो लोग आपका मजाक बनाते थे या कुछ उल्टा सीधा बोलते थे वो आपको कॉम्प्लीमेंट देना शुरू कर देंगे। बस ऐसे ही भाई आप अपने आप को बिंदास मान लो, लोग भी आपको बिंदास मानने लगेंगे। तो गाइस आई होप ये वीडियो आपकी काफ़ी हेल्प करेगी आपको सेक्सी और अट्रैक्टिव दिखने में। वीडियो पसंद आया हो तो भाई लाइक कर देना। अगर अभी भी आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में बता देना। और भाई आप हमेशा एक अट्रैक्टिव बंदे की तरह दिखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए।
खत्म, बाय बाय, टाटा।